स्टूडेंट को बहुत समस्या होता है सर COUNTING OF FIGURE का भी कभी शॉर्ट बता दीजिए। आप देखिए उसी का शॉर्ट है, COUNTING OF FIGURE का ही है। बोला वर्गों की संख्या कितनी होगी, इतना तो आपके माइंड में है सर, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, बस देख लेंगे, यही तो ट्रिक है इसका। अगर रो और कॉलम बाबू बराबर हो, एक दो तीन एक दो तीन, हम क्या बोले, यदि रो और कॉलम बराबर हो तो सबसे पहले मैक्सिमम का स्क्वायर करेंगे, तीन का स्क्वायर नौ होगा, और उसके बाद उसमें से एक एक घटा घटा के स्क्वायर करेंगे, तीन में से एक गया दो, दो का स्क्वायर चार होगा, दो में से एक गया एक का स्क्वायर एक होगा, नौ एक दस चार चौदह होगा, यानी वर्ग कितने होंगे तो सर आंसर आंसर होगा आपका चौदह, सी को ही आंसर होना पड़ेगा। बोला क्या आयत कितने होंगे, तो ये तो हमें पता है, हम लोग तो हैं बिहारी और मैं तो रग रग में बसा है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई होता है, ये पता है, एल इंटू बी होता है। तो सबसे पहले आप काउंट कर लीजिए ना, वन टू थ्री फोर, एक दो तीन चार, फिर इधर काउंट करेंगे एक दो तीन चार, अब इसको जोड़ते हैं, एक दो तीन होगा, तीन तीन छः होगा, छः चार दस होगा, सर दस लिखेंगे, गुना करेंगे, फिर एक दो तीन होगा, तीन तीन छः होगा सर, छः चार दस होगा, और दस और दस गुना बाबू करेंगे तो कितना होगा, हंड्रेड होगा, और हंड्रेड ऑप्शन डी में है। यही तो आंसर का ट्रिक होता है आयत का वर्ग, आयत का क्षेत्रफल निकालने का। ये नजर किधर है, हीरो इधर है, मतलब रैंकिंग इधर है, और ये क्वेश्चन आपका रिपीटेड है, यानी रैंकिंग की क्वेश्चन है, एक बात का ख्याल रखेंगे। राजीव का स्थान अपने कक्षा में ऊपर से इक्कीसवां और नीचे से अट्ठाईसवां है, तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? तो देखिए ना, अगर व्यक्ति एक हो और लेफ्ट और राइट दोनों से दे या ऊपर नीचा दे तो left plus right minus one होता है, मतलब इक्कीस से प्लस अट्ठाईस माइनस वन यानी फोर्टी नाइन में से एक जाएगा, आंसर बाबू का होगा फोर्टी एट, और ये आपका करेक्ट होगा। यानी इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपको देखने हैं और डीप में पढ़ना है आपको रैंकिंग टॉपिक, तो हम SRIVASTAV CAMPUS YouTube चैनल के आपके मेंबरशिप में डाल रखे हैं, वहां से आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं।